आज इस पीपीटी स्लाइड के माध्यम से समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य के बारे में आप सभी को बताया जाएगा। savita Bhadoria, सहायक आचार्य, गवर्नमेंट कॉलेज राजगढ़ के माध्यम से। समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य क्या होता है? समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य के अंतर्गत समाजशास्त्री सामाजिक क्रिया, समूह, सामाजिक संबंध, संस्था, व्यवहार यानी सामाजिक परिधि के अंतर्गत आने वाली विभिन्न समसामयिक तथ्यों का अध्ययन करते हैं। समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य में घटनाओं का वैज्ञानिक दृष्टिकोण से अध्ययन किया जाता है और उन्हें कार्य कारण के संदर्भ में देखा जाता है। समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य से पहले हमें ये जानना होगा कि परिप्रेक्ष्य क्या होता है। परिप्रेक्ष्य का तात्पर्य अध्ययन का क्रमबद्ध व व्यवस्थित विशिष्ट दृष्टिकोण से है, जो एक विषय को अन्य विषय से विशिष्ट बनाता है, अर्थात किसी भी घटना या तथ्य का विशिष्ट दृष्टिकोण से व्यवस्थित विश्लेषण करना। इसे एक हम एग्जाम्पल के माध्यम से समझेंगे। जैसे एक कुर्सी है, कुर्सी का अध्ययन विषय के विविध दृष्टिकोणों से अध्ययन अगर हम करते हैं तो कुर्सी को एक वनस्पति शास्त्री कुर्सी को उस तरीके से देखेगा कि उसके अंतर्गत जो मटेरियल लगा हुआ है वो किस प्रकार का है, किस लकड़ी संवर्ग में आता है। एक समाजशास्त्री देखेगा कि कुर्सी परिस्थिति किस सिंबल का प्रतीक है, यानी कौन से पदाधिकारी उस कुर्सी से संबंधित है या पद से, या वह कुर्सी कौन से पद से संबंधित है। कमरे के अंदर रखी कुर्सी और घर के अंदर रखी कुर्सी और ऑफिस की कुर्सी के में पद संबंधी अंतर पाया जाता है। एक अर्थशास्त्री कुर्सी का अध्ययन उसके क्रय विक्रय मूल्य लाभ हानि के दृष्टिकोण से करता है। इस प्रकार एक वस्तु का विविध दृष्टिकोण से अध्ययन करना ही परिप्रेक्ष्य कहलाता है। समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य किसी भी घटना या तथ्य का या सामाजिक घटना या तथ्य का सामाजिक दृष्टिकोण से अध्ययन करना ही समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य कहलाता है। समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्यों में दो परिप्रेक्ष्यों की प्रधानता रही है। पहला परिप्रेक्ष्य है समाजशास्त्र का वैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य, दूसरा है समाजशास्त्र का मानवतावादी परिप्रेक्ष्य। समाजशास्त्र के वैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य के अंतर्गत Herbert Spencer, Durkheim, Weber, Auguste Comte, Parsons आदि समाजशास्त्री ने वैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य को मान्यता दी। ऑगस्ट कॉम्टे समाजशास्त्र के जनक कहे जाते हैं, हर्बर्ट स्पेंसर, दुर्खीम और ये सभी हर्बर्ट स्पेंसर और दुर्खीम विद्वान समाजशास्त्र के प्रारंभिक समाजशास्त्री कहे जाते हैं। इनके अनुसार मानव व्यवहार कुछ निश्चित वैज्ञानिक नियमों प्रवृत्तियों के अनुसार संपन्न होता है, यानी कार्य कारण संबंधों का अध्ययन किया जाता है और समस्त सामाजिक घटनाओं और मानवीय तथ्यों का अध्ययन विशिष्ट वैज्ञानिक दृष्टिकोणों से किया जाता है और लोग समान परिस्थितियों में समान रूप से व्यवहार करते हैं ऐसा माना जाता है। इसमें कार्य कारण संबंध भी पाया जाता है कार्य व्यवहार के अंतर्गत। इस प्रकार से कुछ समाज सामाजिक घटनाएं और मानवीय व्यवहार वैज्ञानिक रूप से ही संचालित होते हैं। समाजशास्त्र के विकास पर ध्यान देने से यह बात स्पष्ट हो जाती है कि वैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य को अपनाते हुए विभिन्न समाजशास्त्रियों ने कई सिद्धांत प्रतिपादित किए। सोरोकिन एक समाजशास्त्री हैं जिन्होंने उन्नीस सौ बावन से पैंसठ के बीच में समाजशास्त्र के क्षेत्र में अनेक अनुसंधान कार्य किए और तथ्य का विश्लेषण वैश्विक एवं आनुभविक दृष्टिकोण से अध्ययन किया था। समाजशास्त्र का मानवतावादी परिप्रेक्ष्य जो है उन्नीसवीं शताब्दी के अंत में जब नवीन औद्योगिक तकनीकी विकास होने लगा, विभिन्न परिस्थितियाँ और उस विकास के साथ संदर्भ में विभिन्न समस्याएँ, सामाजिक समस्याएँ उत्पन्न हुई, तब अमेरिकी समाजशास्त्र में मनोवैज्ञानिक तत्व को प्रधानता देते हुए इसका मानविकी परिप्रेक्ष्य के माध्यम से अध्ययन किया जाने लगा। और समाजशास्त्र के वैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य को चुनौती देते हुए यूरोप में पिछली शताब्दी के अंत में डिल्थे ने आनुभविक परंपरा के परिप्रेक्ष्य को मान्यता दी। मानविकी परिप्रेक्ष्य वस्तुनिष्ठ अध्ययन के स्थान पर विषय परक अध्ययन, समूह के स्थान पर व्यक्तिगत अध्ययन और उपेक्षित जो उपेक्षित वर्ग जो है, जो समस्या या फिर परेशानियों से जूझ रहा है, उस वर्ग की दैनिक जीवन की सामान्य घटनाओं को मानविकी परिप्रेक्ष्य में अध्ययन के लिए चुना जाता है। अमेरिका में डिल्थे से ही मिलता जुलता दृष्टिकोण चार्ल्स कुले का प्रथम विश्व युद्ध के बाद बना। अमेरिकी समाजशास्त्र को प्रत्यक्षवाद की बजाय आनुभविक दृष्टिकोण से देखा जाता है। समाजशास्त्र के मानविकी परिप्रेक्ष्य में वैज्ञानिकवाद, प्रत्यक्षवाद, अनुभववाद, गणनात्मक तथ्यों पर अधिक ज़ोर दिया जाता है। यथार्थ को समझने के लिए मानविकी परिप्रेक्ष्य में वस्तुनिष्ठ अध्ययन की जगह विषयनिष्ठ अध्ययन को माना जाता है, क्योंकि वस्तुनिष्ठ अध्ययन में प्रत्येक प्रकार की सामाजिक घटना के सभी पहलुओं का अध्ययन करना संभव नहीं होता है। कुछ चीज़ों को उसमें स्थिर मान लिया जाता है। मानविकी परिप्रेक्ष्य यह मानता है कि सामाजिक यथार्थ स्थिर न होकर के पुनर्निर्मित किया जा सकता है। और मानविकी परिप्रेक्ष्य में उपेक्षित, शोषित और दलित व्यक्तियों को की समस्याओं और महिलाओं के अध्ययन पर अधिक ज़ोर देकर समाजशास्त्रीय ज्ञान का वास्तविक महत्ता को दर्शाया गया है। मानविकी परिप्रेक्ष्य के प्रमुख उपागमों में चार उपागमों को सम्मिलित किया गया। एथनोमेथोडोलॉजी, प्रघटना शास्त्र, आमूल परिवर्तनवादी उपागम, प्रतीकात्मक अंतःक्रियावादी उपागम। एथनोमेथोडोलॉजी को संक्षिप्त रूप में समझने के लिए सर्वप्रथम हेराल्ड गारफिंकल ने अपनी पुस्तक स्टडीज इन एथनोमेथोडोलॉजी में इस उपागम को व्यवस्थित रूप से प्रस्तुत किया था। यह उपागम समाजशास्त्र में सामाजिक वास्तविकता को समझने के नवीन आयाम प्रस्तुत करता है। मानव व्यवहार के उन पक्षों के अध्ययन पर इसमें ध्यान केंद्रित किया जाता है जो व्यक्ति के दैनिक जीवन की सामान्य क्रियाओं से संबंधित होते हैं। उपागम में विषय परक और व्यक्तिगत अध्ययन अर्थात बोध पर विशेष ज़ोर, अध्ययन बोध पर ज़ोर दिया जाता है, अंडरस्टैंडिंग या समझ पर ज़ोर दिया जाता है। और संचार एक महत्वपूर्ण पक्ष होता है। संचार के लिए भाषा का प्रयोग किया जाता है, लेकिन यह भाषा के व्याकरणीय अर्थ पर ध्यान न देकर उसके सामाजिक पक्ष को समझा जाता है। इस, इसमें तीन पक्षों के अध्ययन पर ज़ोर दिया जाता है। घटनाओं के दिन प्रतिदिन की सामान्य क्रियाओं को घटनाओं में सम्मिलित करना, भाषा के सामाजिक पक्ष का अध्ययन और सामाजिक प्रतिमानों का वह पक्ष जो व्यक्ति अपने व्यवहार में काम में लेता है या व्यक्ति व्यक्ति की स्वयं की समझ, किसी भी घटना को देखने का व्यक्तिगत नज़रिया, किसी भी घटना को देखने का जन सामान्य का तरीका अध्ययन का क्षेत्र होता है इसके अंतर्गत। प्रघटना शास्त्र क्या है? सामाजिक प्रघटना को समझने के लिए प्रघटना की विषय वस्तु और अध्ययनकर्ता को अलग अलग बताया गया है। प्रथम में सम्मिलित अनुभव, इस उपागम में अनुभवों को दो स्तरों पर समझने का प्रयास किया जाता है। प्रथम सम्मिलित अनुभव और दूसरा यूनिक एक्सपीरियंस या विशिष्ट अनुभव। प्रथम प्रकार के अनुभव के आधार पर सामान्यीकरण किया जाता है, जबकि विशिष्ट अनुभव हर व्यक्ति के अलग अलग होता है। इस उपागम में सामाजिक प्रघटना के अध्ययन हेतु ईडियोटिक रिडक्शन या जड़मती रूपांतरण पर बल दिया जाता है। इस उपागम के अनुसार सामाजिक प्रघटना का अध्ययन उस रूप में किया जाना चाहिए जिस रूप में कोई विशिष्ट पहचान किसी स्थिति, परिस्थिति या संरचना की विशेष की वजह से होती है। थोड़ा सा समझने में कठिन लगेगा। तीसरा है रेडिकल उपागम, रेडिकल अप्रोच है, आमूल परिवर्तनवादी उपागम।